रहीम अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सभी स्टूडेंट? सिंधी क्लास दहुन मैट्रिक क्लास का गेस पेपर आपके साथ लेकर आए हैं। इससे पहले मैंने आप लोगों को कमेंट बॉक्स में क्लियर कर दिया था कि बेस्ट वे जो है वो सिंधी के लिए, क्योंकि आपकी वही बुक है, बस एक से दो चैप्टर्स चेंज हुए हैं, तो बेस्ट वे जो है वो आपका टेन ईयर पेपर है, आप उसको फॉलो कर लीजिए। लेकिन बच्चों ने कहा कि नहीं मिस, आप हमें जो है वो एम सी क्यूज़ वगैरह और सारी चीज़ें हमें बताएं, हमें गाइड करें। तो मैंने सबसे पहले डिस्क्रिप्शन के अंदर जो है वो टेन ईयर पेपर है उसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है आप लोगों को। डिस्क्रिप्शन में जाएं, वहाँ से इसको डाउनलोड कर लें। आप लोगों के पास जो है बेटा वो पीडीएफ जो है वो आ जाएगा टेन ईयर का, जो आपने फॉलो करना है। उसके अलावा फिर आपने मॉडल पेपर भी मैं आपको पढ़ के बताऊंगी कि मॉडल पेपर में किस तरह किस तरह से, सबसे लास्ट में बताऊंगी मॉडल पेपर में किस तरह आएगा, कितने नंबर के कौन से सवालात आएंगे और किस तरीके से आपने पेपर करना है। तो मॉडल पेपर के तो सारे सवालात आपने करने ही करने हैं, ठीक है। और इसके बाद जो क्वेश्चन मैं अभी आप लोगों को कुछ पढ़ के बताऊंगी, कुछ आप नोट डाउन कर लीजिए, कुछ ब्लैंक्स बताऊंगी, कुछ आपको एसेज बता दूंगी, कुछ एप्लीकेशन बता दूंगी जो इंपॉर्टेंट है, इंशाल्लाह उसमें से ही लग जाएगा। अच्छा जी, हिस्सा अलिफ जो है एम सी क्यूज़ आपने टेन ईयर पेपर से कवर करना है। इसके अलावा आपने जो है जो मॉडल पेपर में आए वो सब करना है। हिस्सों बे, हिस्सों अलिफ तो ये हो गया, हिस्सों बे मुख्तसर जवाब, जवाब जा सवाल, छः सवाल जा जवाब, छः सवाल के जवाब देने होंगे आपने। मैं आपको दस बारह सवाल बताऊंगी, इसमें से इंशाल्लाह लग जाएगा। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के थी जो रखाओ। हज़रत इमाम जाफ़र जन जा कहिड़ा मशहूर शागिर्द थी गुज़रिया आहिनि, ठीक है जी। सरकारी मुलाज़मन की क़ायद आज़म कहिड़ी हिदायत कई आहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन ज़ालनि ॿारनि यतीमनि मिसकीननि वास्ते कहिड़ियूं कहिड़ी नसीहतूं करणु फरमायो। मौलाना वफ़ाई जा कहिड़ा इल्मी यादगार मौजूदु आहिनि। हैदराबाद में माई ख़ैरी जो कहिड़ो यादगार मौजूदु आहे। मीरन जी पोशाक कहिड़ी क़िस्म जी हुई। हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई केंजर जो ज़िक्र कहिड़ी सुर में कयो आहे। तो जल्दी से इसको नोट डाउन कर लीजिए। और कुछ उन्नीस बीस हो जाए सिंधी पढ़ने में तो माजरत है, कोशिश की है कि आप लोगों के साथ ये भी शेयर कर दूँ। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताते हैं। अब यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लें इजीली। और एक सवाल मैंने यहाँ पर भी लिख दिया, माई खैरी कहिड़ा कहिड़ा खैर जा कम किया है, माई खैरी कितने वफ़ात कई, ये वाला सवाल भी नोट डाउन कर लीजिएगा। इसके अलावा भी मैं आप लोगों को जो है वो जो आपका टेन ईयर पेपर है वो भी दिखा देती हूँ इजीली। पहले अभी मैं आप लोगों को कुछ एप्लीकेशंस वगैरह जो आपकी दरख्वास्त है और जो आपके मजमून है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं दो चार वो बता दूँ, फिर उसके बाद मैं आपको बताती हूँ कि आपने कहाँ से प्रिपरेशन करनी है और किस तरीके से करनी है, ठीक है। आपने स्क्रीनशॉट ले लीजिए, इजीली ले लिया। अब बढ़ते हैं आगे। अब देख लें सवाल नंबर तीन में क्या है, आपने करना होगा चार लफ्ज़ों का जुमला लिखना है। ये आपने मैंने आपको बताया ना, ये आपने सारी चीज़ें जो है अपने टेन ईयर से करनी है, काफ़ी हद तक इंशाल्लाह उसमें से ही आएगा।
और चार का जो अलिफ होगा, क्वेश्चन नंबर फोर का वन पार्ट, उसमें तीन ज़िद करनी है, तीन लफ्ज़न जा ज़िद लिखो, उसका बे पार्ट है, तीन लफ्ज़न, तीन वाहिद या जमा लिखियो, लिखो। जीम उसका होगा मुज़क्कर या मोनस लिखो, मुज़क्कर होगा तो मोनस लिखना होगा, मोनस होगा तो मुज़क्कर होना। दाल जो है उसमें दो लफ्ज़न की तारीफ़ मिसाल लिखो, मतलब ये तारीफ़ें भी लिखनी है इसकी मिसाल के साथ। हुर्फ़ जर, ज़मीर, सिफ़त, हुर्फ़ जुमलो, इसमें ख़ास और इसमें ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। अगला है आपके पास, अच्छा नेक्स्ट देख लीजिए आपके पास सवाल नंबर पाँच है, इसका जो अलिफ है ना, इसमें तीन इस्तिलाहान जी मायने सिंधी में लिखने हैं, मतलब तीन से चार जो लफ्ज़ आएंगे तो आपने उसके मायने लिखने हैं सिंधी में। इनमें चॉइस होगी, ये करें या पैराग्राफ करें, पैराग्राफ बेस्ट ऑप्शन होता है, अगर अच्छी सिंधी है तो आप कर सकते हो, लेकिन पैराग्राफ को पढ़ना है और आखिर में जो है इसके सवाल के जवाब देने, जिस तरह कंप्रहेंशन होता है सारा वही होगा। ठीक है जी, तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा। अब हम बढ़ेंगे अपने हिस्सा जीम की तरफ, जिसमें मैं आपको मजमून, दरख्वास्त वगैरह और इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊँगी। देख लीजिए हिस्सो जीम तफसीली जवाबदा सवाल, इसमें मजमून की प्रैक्टिस करनी है आपने। कौमी इत्तेहाद कर लीजिए, वक्त जी पाबंदी, असांजो वतन और तंदुरुस्ती हज़ार नेमत आहे, मेहनत जी अज़मत और कौमी शायर, इन सब में से इंशाअल्लाह एक लग जाएगा। और कौमी शायर ना ये मैं शख्सियत भी दे सकती थी, इसलिए मैंने नहीं दिया शख्सियत, क्योंकि आप शायर कर लीजिएगा अल्लामा इकबाल, इसमें ये होगा कि अगर वो शख्सियत पर भी आएगा तो आप लिख सकते हो, ठीक है ना। अच्छा जी, क्योंकि दो ही एक में कवर हो जाएंगे। दरख्वास्त में आपने क्या करना है, ये हेड मास्टर की की बीमारी लाए मोकल लाए, मतलब जो बीमारी के लिए दरख्वास्त लिखनी है ना आ, वो लिखनी है, दो से तीन दिन जो भी वो पूछेगा उसके अंदर वो लिख लीजिएगा। एक पंहिंजे इलाक़े जे काउंसलर की सफ़ाई लाइ दरख्वास्त, और दूसरी है फ़ीस माफ़ करण लाइ और जो पिकनिक जी इजाज़त लाइ। ये चार मैंने आप लोगों को बताई है, इनमें से इंशाअल्लाह एक लग जाएगी। फिर सवाल नंबर आठ आपका होगा तशरी, शेर या बंद, ये आपने टेन ईयर से करना है, ठीक है। और नाइन जो है वो खुलासो, खुलासे इसके तीन पार्ट हैं, इसमें अलिफ में खुलासा आएगा, बे में मरकज़ी ख़याल आएगा और जी में पैराग्राफ जो उर्दू तर्जुमा, मतलब एक पैराग्राफ हिंदी में दिया गया होगा उसको पढ़ के उसका जो ऐसा भी आपको तर्जुमा आता होगा वो आपने करना है। खुलासे में क्या है, इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु, हुनर दौलत आहे, क़ायद आज़म इरशाद और अजरक ए नसरपुर, अजरक अलग है और नसरपुर अलग है। कितने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह अन्हु, हुनर दौलत आहे, क़ायद आज़म इरशाद, अजरक और नसरपुर। मरकज़ी ख़याल में वाई, दुआ और प्यारा वतन, ये तीन में मरकज़ी ख़याल याद करने। जीम जो है पैराग्राफ है, ठीक है। चलिए थोड़ी देर के लिए स्टॉप करती हूँ ताकि इजीली आप यहाँ से इसका स्क्रीनशॉट ले लें, फिर आगे आपको बताती हूँ क्या करना है। आप Updated Model Paper आप लोग देख लीजिए, ठीक है। ये दो हज़ार बाईस के लिए भी है और आइंदा सालों के लिए भी है, ठीक है जी। इसमें हिस्सा अलिफ जो है आपके पास ये सारे एम सी क्यूज़ बेस है, ठीक है, ये आपने करना है। करने के बाद फिर आप आ जाएँ हिस्सा बे पर, मुख्तसर जवाब, ये आपने सारे करने हैं, ठीक है जी। जितने मतलब इसके अंदर आए मॉडल पेपर में वो तो करने ही करने। देखिए सवाल नंबर तीन देख लें, इसमें कह रहा है कि जुमले में इस्तेमाल करें। फिर चार सवाल कह रहा है कि इसमें ज़िद लिखें, इसका बे पार्ट कह रहा है, वाहिद जमा लिखें, फिर मुज़क्कर मुअन्नस लिखें, फिर तारीफ़ें वगैरह लिखें। तो मैंने जो आपको बताई थी वो हुर्फ़ जर, ज़मीर, सिर्फ हुर्फ़ जुमलो, इसमें ख़ास इसमें ज़ात बताई थी ना।
तो हुर्फ़ निदा और हाल, ये भी दो इसमें दी हुई है ना, तो आप ये वाले भी कर लीजिए। मतलब कहने का ये है बेटा कि जो चीज़ बताई जा रही है उसको आपने करना है फॉलो। इंशाअल्लाह ताला जो है आपका पेपर मॉडल पेपर में से और उसमें से ही लगेगा। सेवेंटी परसेंट आपका मॉडल पेपर में से लगेगा पेपर, आप देख लीजिएगा। फिर सवाल नंबर पाँच देखें, या तो आप इस तरह के सिंधी में बताएं जो लफ्ज़ दिए गए हैं ना, इनको सिंधी में इनके मायने बताने हैं, या फिर इस तरह एक पैराग्राफ दे दिया गया है, इसमें सवालात जो आपने बताने हैं कि इसके आंसर्स बताने हैं पैराग्राफ में से ढूंढ कर, ठीक है ना। तो आपके सामने है ये सारा, तो इनमें चॉइस है बेहतरीन जो है उसकी प्रैक्टिस आप करना चाहें उस तरह कर लीजिएगा। फिर हम आ जाते हैं इसका लास्ट वाला देख लीजिए, इसमें जो उस्ताद जी अज़मत और बहार जी मौसम और यौम पाकिस्तान ये आया हुआ है, ठीक है। जो मैंने आपको बताया वो तो आपने करने ही करने हैं, ठीक है, और मॉडल पेपर की भी करने ज़ाहिर है। इसमें पिकनिक की आई हुई है दरख्वास्त, तो इसमें जो है वो लेटर और ख़त मतलब दरख्वास्त के दरमियान चॉइस होती है, तो आप सारी एप्लीकेशन याद कर कर जाएँ, उसमें कवर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा आगे आ जाए हिस्सा एट, देखें इसमें नज़म ये समझ आ रही है, मॉडल पेपर की सारी करनी है। मैंने आपको बताया था ना, शायरी बंद इन दोनों में से चॉइस आएगी, या बंद की करें या वो करें, ये आपने टेन ईयर से करनी है। खुलासा हुनर दौलत आया बाता बारन नसरपुर, ये खुलासे आए हुए हैं, और नज़म में जो आया हुआ है ये सारा देख लीजिए आपके सामने ही है, ठीक है। और लास्ट में जो है हिस्सा जीम जो पैराग्राफ होगा उसको उर्दू में तर्जुमा करना है, ठीक है जी। मॉडल पेपर तो आपने करना ही करना है। अब मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ टेन ईयर पेपर, उसको देख लें, और इसको डिस्क्रिप्शन में दोनों मॉडल पेपर भी मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, और साथ में जो है आपको टेन ईयर भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, लिंक वहाँ से ले लीजिएगा। दिखाने जा रही हूँ, ठीक है। ये मॉडल मॉडल पेपर कह दिया, I am sorry, ये टेन ईयर पेपर है। अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके वहाँ से इसको डाउनलोड कर लें। ये सारे सवाल यहाँ मेंशन है कि कौन सा सवाल कितने साल में आया हुआ है। जो मैंने आपको बताया थोड़े वो कर लीजिएगा, टाइम मिले थोड़ा इनमें से भी देख लीजिएगा, जो रिपीट हुए हुए हैं आप वो देख लीजिएगा, ठीक है। इसमें से देखिए ये वाला सवाल ज़रूर आता है, कहाँ गया ये, या मैं आपको बताती हूँ ये वाला, पाण चकोड़न इस्लामी बरादरी बाबति कहिड़ो इरशाद फरमायो, ये और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ज़ालन ॿारनि यतीमनि, इंपॉर्टेंट सवाल होता है। पाण चकोड़न इस्लामी बरादरी ऐं बाबति कहिड़ो इरशाद फरमायो, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल होता है, ठीक है जी। हज़रत सलमान फ़ारसी वाले में से भी सवाल एक लगता है, हर साल इस्लाम कबूल करण लाइ हज़रत सलमान फ़ारसी कहिड़ियुनि ख़िदमतुनि सर अंजाम ये वाला सवाल ज़रूर आता है। इमाम जाफ़र सादिक जे कहिड़ा कहिड़ा मशहूर शागिर्दनि गुज़रिया आहिनि, ये भी सवाल आता है, ठीक है जी। और इसके अलावा क़ायद मोहम्मद अली जिन्ना का फ़र्स्ट वाला देख लीजिएगा, सरकारी मुलाजिमन की क़ायद आज़म कहिड़ी हिदायत कई, ये भी सवाल आता है, ठीक है। तो साथ साथ वीडियो को पूरा वॉच किया करें आप लोग। इत्तेहाद मां कहिड़ा फ़ायदा है, कोई इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आप लोगों को बता रही होती हूँ, और चार फ़ायदे देख ये ज़रूर आएगा, इत्तेहाद मां कहिड़ा फ़ायदा है, मतलब चार या पाँच फ़ायदे बता दें। और मौलाना वफ़ाई जा कहिड़ा इल्मी यादगार मौजूद आहिनि, ठीक है जी। देखें रिपीट हो के आया हुआ है ये। माई खैरी कितन वफ़ात कई है, संदसि मक़बरो के किथे किथे आहे, ये भी आता है।
हुनर दौलत आहे में से आएगा कि माई खैरी की कहिड़ो शर्त ॿुधायो, कि उसने कौन सी शर्त बताई बताई थी। अजरक में से सिंध सकाफ़त इसमें पहला वाला देख लीजिएगा इसमें, ठीक है जी। आ, इस तरह सारे हैं, मैं आपको पढ़ के सारा तो नहीं बता सकती, इतना ज़्यादा है ये। ये सारा चीज़ें मैं आपको पीडीएफ में दे दूँगी, ठीक है। आप वहाँ से नोट डाउन कर लीजिएगा। देखें आपको यहाँ से ग्रामर वाइज ये देखें जुमले मिल जाएंगे आपको, यहाँ पे अल्फाज, ज़ैद, वाहिद, जमा, मुज़क्कर, मुअन्नस, सारी चीज़ें आपको यहाँ मिलेंगी, ठीक है। और जो जो चीज़ें आई हुई देखें आपको सारा बता रहे हैं कौन कौन से ईयर में कौन कौन से जो है वो ऐसे आए हुए हैं, आपने उसके अकॉर्डिंग देख लेना है। देखें सारी दरख्वास्त वगैरह मैंने आपको बता दी है जो आपने करनी है, और ये समझानी वगैरह जो भी होती है ये सारी आपने यहाँ से देखनी है, ठीक है, टेन ईयर से। तो उम्मीद करती हूँ आपको समझ आ गया होगा, तो आप इसको फॉलो कीजिए। इंशाअल्लाह ताला का पेपर इसमें से ही आएगा। लेकिन खुलासे वगैरह भी यहाँ मेंशन है, लेकिन जो मैंने आपको खुलासे दरख्वास्त वगैरह बताई आप वही कर लीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा लेक्चर अच्छा लगा होगा। चैनल को कीजिए सब्सक्राइब और अपने तमाम फ्रेंड्स के साथ कीजिए शेयर। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट गेस पेपर में, जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।